Hello Bachhon, welcome to my channel. आज मैं तुम्हें बहुत प्यारी सी कहानी सुनाऊंगी जो पंचतंत्र की बहुत ही फेमस कहानी है और सभी ने अपने बचपन में इस कहानी को सुना है। तो इस कहानी का नाम है बंदर और मगरमच्छ। एक नदी के किनारे एक बहुत बड़ा सा पेड़ था। उस पेड़ पे एक बंदर रहा करता था। उस पेड़ पे बहुत मीठे मीठे फल लगा करते थे। बंदर उन फलों को तोड़कर खाता था और बहुत आराम से रहता था, बहुत खुशी से दिन गुजार रहा था। एक दिन एक मगरमच्छ नदी में से निकलकर पेड़ के नीचे आके बैठ गया। बंदर ने जब देखा मगरमच्छ को तो उससे पूछा कि अरे भाई, कैसे आना हुआ? तो मगरमच्छ बोला, मैं खाना खाने की तलाश में इधर आया हूँ। तो बंदर ने तुरंत पेड़ पर से फल तोड़े और मगरमच्छ को खाने को दिए। मगरमच्छ ने वो फल खाए तो उसे बहुत अच्छे लगे। अब वो रोज वहाँ पे आने लगा। बंदर उसको फल तोड़ के देता था और मगरमच्छ उसको खाता था। धीरे धीरे दोनों में बहुत गहरी दोस्ती हो गई। दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे फ्रेंड बन गए। मगरमच्छ रोज आने लगा और दोनों खूब बातें करते थे, फल खाते थे और शाम को मगरमच्छ अपने घर चला जाता था। एक दिन बातों बातों में मगरमच्छ ने बताया कि उसकी एक वाइफ है जो नदी के उस पार घर में रहती है। तो उस दिन जब मगरमच्छ वापस घर जाने लगा तो बंदर ने खूब थोड़े से अच्छे से फल तोड़े मीठे मीठे और मगरमच्छ को देते हुए बोला कि तुम घर जा रहे हो तो, तो अपनी वाइफ को एक फल खाने को देना। मगरमच्छ वो फल लेके गया और उसने अपनी पत्नी को वो फल खाने को दिए। उसकी पत्नी ने फल खाए, उसे भी वो फल बहुत मीठे लगे और बहुत ही टेस्टी लगे। अब ये रोज का सिलसिला बन गया। दोनों रोज दिन में बैठते थे, बातें करते थे, फल खाते थे और जब शाम को वो जाने लगता था तो बंदर फल तोड़ के उसकी पत्नी के लिए भी दे देता था। एक दिन उसकी पत्नी बोली कि जो बंदर रोज इतने मीठे फल खाता है उसका कलेजा तो बहुत मीठा होगा, तो ऐसा करो तुम उसका कलेजा लाओ, मैं उसका कलेजा खाऊंगी। ये सुन के क्रोकोडाइल को बहुत गुस्सा आया, उस मगरमच्छ को बहुत गुस्सा आया अपनी पत्नी के ऊपर। वो बोला कि वो मेरा फ्रेंड है और मैं अपने फ्रेंड के साथ कभी धोखा नहीं कर सकता हूँ, मैं उसका कलेजा नहीं ला सकता हूँ। लेकिन उसकी पत्नी तो जिद पे अड़ गई, बोली नहीं मैं तो उसका कलेजा खाऊंगी। अब मरता क्या ना करता, मगरमच्छ पेड़ के नीचे आया और बंदर से बोला कि आज तुम्हारी हमारे घर में दावत है। बंदर उसकी पीठ पे बैठ गया और दोनों उसके घर की ओर चल दिए। जब बीच नदी में वो लोग पहुंचे तो मगरमच्छ बोला कि ऐसा है कि बात कुछ अलग है, तुमको दावत खाने में नहीं ले जा रहा हूँ, दावत खिलाने नहीं ले जा रहा हूँ। मेरी वाइफ ने जिद की है कि वो तुम्हारा कलेजा खाएगी। वो कहती है कि जो बंदर इतने मीठे फल रोज खाता है उसका कलेजा बहुत मीठा होगा और मैं उसका कलेजा खाऊंगी, इसलिए मैं तुमको अपने घर ले जा रहा हूँ।
बंदर ने जब सुना तो एक मोमेंट के लिए उसने कुछ सोचा, फिर बोला, अरे तो तुमने पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हें मेरा कलेजा चाहिए? ऐसा है, मैं इतना बड़ा पेड़ है, उस पर दिन भर उछल कूद करता हूँ, इसलिए अपना कलेजा निकाल कर और पेड़ पे हिफाजत से रख देता हूँ, वो सेफली पेड़ पे रखा रहता है, तो तुम वहाँ बताते तो मैं अपना कलेजा ले लेता साथ में। तो ऐसा करो, वापस चलो, पेड़ पर से मैं अपना कलेजा ले आऊँ, फिर तुम्हारे घर चलते हैं। वो क्रोकोडाइल उसकी बातों में आ गया और दोनों वापस पेड़ के नीचे आए। जैसे ही पेड़ के नीचे आए, बंदर उछला, उछल के और पेड़ पे चढ़ गया और हाँ हंसने लगा और हंस के बोला, अरे मूर्ख राज, घर जाओ अपने और अपनी पत्नी से कह देना कि तुमसे बड़ा मूर्ख इस दुनिया में कोई नहीं है। क्या कोई अपना कलेजा अपने शरीर से बाहर निकाल के रख सकता है? इस कहानी से हमें बंदर की समझदारी का पता लगता है कि मुसीबत के टाइम भी अपना धैर्य नहीं खोना चाहिए। अगर हम मुसीबत के टाइम अपना धैर्य बना के रखते हैं तो उस मुसीबत से निकलने का रास्ता ढूंढ लेते हैं। तो ये इस कहानी का मॉरल है जो जीवन में बहुत काम आता है। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि तुमको ये कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। ये बेड टाइम स्टोरी है, इसको तुम रोज़ सुन सकते हो। ये कहानी सुनने में बहुत अच्छी लगती है और सभी ने अपने बचपन में ये कहानी सुनी है। Thank you for watching. फिर मिलेंगे।
बच्चों, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ओके।